मासिक धर्म ज़्यादा दिन तक आ रहा है, इससे बहुत से माता बहनें परेशान हैं। आमतौर पर पीरियड दो से तीन दिन ज़्यादा होता है, उसके बाद दो तीन दिन में कम होते हुए बंद हो जाता है। लेकिन किसी किसी माता बहनों को पीरियड सप्ताह भर तक ज़्यादा होता है, पाँच से सात दिन तक ज़्यादा होता है और दस से पंद्रह दिन तक मासिक धर्म होते ही रहता है। ऐसी माता बहनों का शरीर कमज़ोर हो जाता है, पैरों में, कमर में बहुत ही दर्द देता है। इसके लिए यह रामबाण उपाय है और कई माता बहनों पर आजमाया हुआ उपाय है। इससे नियाज निजात पाने के लिए आपको पीपल के वृक्ष के पत्तों की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए आपको इन पीपल के वृक्ष के चार से पाँच पत्ते ले आने हैं और इसे साफ पानी में धो लेने हैं और धोने के बाद इसे साफ बर्तन में किसी छोटे साफ बर्तन में डालकर इसे धीरे धीरे कूटना है। कूटने के बाद यह पिस जाएगा और इसमें आधा कप पानी मिलाकर फिर से इसे धीरे धीरे कूटना है, जिससे इसका रस निकल जाएगा और इसे छान कर दूसरे बर्तन में ले लीजिएगा। लगभग आधा कप आपकी औषधि तैयार हो जाएगी। इस औषधि को सुबह के समय खाली पेट में आपको पीना है और इसे पीने के बाद आपको आधे घंटे तक दूसरे किसी भी चीज़ का सेवन नहीं करना है। जैसे ही मासिक धर्म शुरू होता है तभी से आप इसे रोज़ प्रातःकाल इसे पीना शुरू कर दीजिए। इसे बनाने की विधि मैं फिर से बता देता हूँ। पीपल के चार से पाँच पत्ते ले आने हैं, उसे अच्छी तरह से धो के कूट कर पीस कर उसको रस निकाल लेना है और आधा कप पानी में इसमें डाल के मिला के इसे सुबह के समय खाली पेट में आपको पीना है और पीने के आधे घंटे तक आपको दूसरी किसी भी चीज़ का सेवन नहीं करना है। और इस औषधि का उपयोग हमें नित्य जैसे मासिक धर्म शुरू होता है तो रोज़ प्रातःकाल करना है। जब भी मासिक धर्म आपका अगले महीना फिर से शुरू होगा तो आपको फिर से इसको उपयोग को करना है, जिससे यह जो ज़्यादा दिन तक मासिक धर्म आने की समस्या है, इससे आपको हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। इससे उपाय को आप ज़रूर करिए, यह बहुत से माताओं बहनों पर आजमाया हुआ उपाय है। साथ ही साथ इस वीडियो को आप शेयर करिए, जिससे कि इस समस्या से जो माताएँ बहनें परेशान हैं उन्हें लाभ मिल सके। जय हिंद।